Hello students, welcome to the concept of the day. आज हम डिस्कस करेंगे CONCEPT नंबर 11। आज का CONCEPT बेस्ड है इस क्वेश्चन पर। क्वेश्चन है ई ए डी एफ एक आयत है, आयत यानी Rectangle, तथा ए बी सी एक त्रिभुज है जिसके बिंदु बी तथा सी क्रमशः भुजा ई एफ तथा एफ डी पर स्थित है। ई ए की वैल्यू दे रखी है 22 centimetre, E B 6 centimetre, F B 2 centimetre तथा F C is equal to 16 centimetre. A B तथा बी सी के मध्य बिंदु को मिलाने वाली रेखा की लंबाई ज्ञात कीजिए। आज का CONCEPT बेस्ड है Rectangle पर। तो सबसे पहले हम समझेंगे Rectangle होता क्या है और उसकी सारी प्रॉपर्टीज। Rectangle को हम सिंपली कह सकते हैं कि a rectangle is a parallelogram, की एक आयत जो होता है वो एक पैरेललोग्राम ही होता है। पैरेललोग्राम यानी एक समांतर चतुर्भुज विद ऑल एंगल्स 90 डिग्री। ऐसा समांतर चतुर्भुज जिसके सभी एंगल्स 90 डिग्री हों तो उसे हम Rectangle कह सकते हैं। समांतर चतुर्भुज के बारे में हम जानते हैं कि ऐसा क्वाड्रिलेटरल जिसकी आमने सामने की भुजाएं पैरेलल हों और बराबर हो तो उसे हम पैरेललोग्राम कहते हैं। लेकिन उसमें जरूरी नहीं होता है कि एंगल 90 डिग्री भी हो। लेकिन अगर पैरेललोग्राम में एंगल भी 90 डिग्री के हो जाएं, इस फिगर में सारे एंगल्स 90 डिग्री के हैं, angle A, angle B, angle C, angle D, अगर सारे एंगल्स 90 डिग्री के हो जाएंगे तो ऐसी फिगर को हम कहेंगे Rectangle यानी आयत। क्योंकि ये एक पैरेललोग्राम है यानी Rectangle है, तो इसमें A B is equal to D C यानी ए बी की वैल्यू डी सी के बराबर होगी और ए बी डी सी के पैरेलल भी होगी। आगे A D is equal to B C और ए डी बी सी के पैरेलल भी होगी। सभी एंगल्स की वैल्यू यानी angle A, angle B, angle C, angle D, सभी एंगल्स की वैल्यू 90 डिग्री के बराबर होगी। जो इसके डायगोनल्स होते हैं, diagonals are equal and bisect each other, यानी जो डायगोनल्स होंगे वो बराबर होते हैं। ए सी बी डी के बराबर होगा और ये दोनों एक दूसरे को बाइसेक्ट भी करेंगे। बाइसेक्ट करने का मतलब है ओ बी डी और ए सी का मिड पॉइंट होगा। तो डायगोनल्स जो है वो बराबर होते हैं, A C is equal to B D और O A, O C, O B is equal to O D. और जब ये सारे डायगोनल्स बाइसेक्ट करेंगे तो बाइसेक्ट करने पर जो इनके जो इनकी लेंथ होगी O A, O C, O B, O D, ये लेंथ भी आपस में बराबर होंगी। आगे नेक्स्ट प्रॉपर्टी है diagonals do not necessarily intersect at 90 degree, यानी ये जरूरी नहीं है कि जो इसके डायगोनल्स होंगे वो 90 डिग्री पर ही इंटरसेक्ट करेंगे। यानी जो ये एंगल ए ओ बी है तो ये एंगल 90 डिग्री के बराबर नहीं होगा। क्यों? क्योंकि अगर ये 90 डिग्री के बराबर हो जाएगा तो ये तभी बराबर होगा जब चारों साइड्स इक्वल होंगी, और चारों साइड्स इक्वल होने पर हम इसे कहते हैं स्क्वायर। आगे नेक्स्ट प्रॉपर्टी है कि आयतों के निश्चित परिमाप के लिए वर्ग का क्षेत्रफल सर्वाधिक होता है। यानी अगर कोई हमें एक निश्चित परिमाप दिया जाए और उससे हम अलग-अलग तरह के आयत बनाएं तो उनमें जो वर्ग बनेगा, क्योंकि वर्ग भी आयत होता है, तो जो उनमें वर्ग बनेगा उसका क्षेत्रफल सबसे अधिक होगा। मान लीजिए हमें एक परिमाप दिया गया है 48 सेंटीमीटर का, तो उससे हम Rectangle बना सकते हैं कि 20 सेंटीमीटर की लेंथ और 4 सेंटीमीटर की ब्रेथ, तो एरिया हो जाएगा 80 सेंटीमीटर स्क्वायर। मान लो अगर हमने लेंथ ली है 18 सेंटीमीटर और ब्रेथ ली है 6 सेंटीमीटर, तो एरिया हो जाएगा 108 सेंटीमीटर स्क्वायर। लेकिन अगर हम स्क्वायर बनाएं, उसका 48 सेंटीमीटर अगर perimeter है, अगर स्क्वायर बनाएं तो स्क्वायर की साइड होंगी 12 सेंटीमीटर, तो उस केस में एरिया होगा 144 सेंटीमीटर स्क्वायर। तो अगर परिमाप निश्चित है तो क्षेत्रफल सर्वाधिक तब होगा जब हम, जब हम वर्ग बनाएंगे। नेक्स्ट प्रॉपर्टी है कि भुजाओं के मध्य बिंदु को जोड़ने पर समचतुर्भुज बनता है। एक Rectangle है ए बी सी डी, इन सबके मिड Points लिए हमने पी क्यू आर एस। जब पी क्यू आर एस को हम ज्वाइन करेंगे तो P Q, Q R, R S और एस पी, ये चारों लेंथ आपस में इक्वल होंगी, तो ये फिगर बन जाएगी एक रोम्बस यानी समचतुर्भुज। नेक्स्ट प्रॉपर्टी है कि आयत या पैरेललोग्राम यानी, यानी समांतर चतुर्भुज के कोणों के अर्धक एक अन्य आयत का निर्माण करते हैं। जैसे A B C D rectangle है, ए आर एंगल ए का बाइसेक्टर है, बी आर एंगल बी का बाइसेक्टर है, सी पी एंगल सी का बाइसेक्टर है और डी पी एंगल डी का बाइसेक्टर है। तो ये जब आपस में इंटरसेक्ट करेंगे तो पी क्यू आर एस ये एक फिगर बनेगी, पी क्यू आर एस, तो पी क्यू आर एस एक Rectangle होगा, यानी एंगल बाइसेक्टर्स के मिलने पर जो फिगर बनती है उसे हम Rectangle कहते हैं। तो चाहे Rectangle में, Rectangle के एंगल बाइसेक्टर्स को हम मिला रहे हो चाहे पैरेललोग्राम के, तो पी क्यू आर एस होगा एक Rectangle. Rectangle का एरिया होता है लेंथ इंटू ब्रेथ, यानी लंबाई गुणा चौड़ाई। perimeter की अगर हम बात करें तो सभी भुजाओं का योग, तो two into length plus two into breadth, तो ये आ जाएगा two L plus B. Two हमने बाहर कॉमन ले लिया है। डायगोनल्स की अगर बात करें, डायगोनल्स ए सी की लेंथ यानी या फिर बी डी की लेंथ, तो इसकी वैल्यू हो जाएगी square root of L square plus B square. Next property कि O A B triangle, O B C triangle, O C D triangle या फिर ओ डी ए ट्राइंगल, इन चारों ट्राइंगल्स का एरिया आपस में बराबर होता है और हर एक ट्राइंगल का एरिया Rectangle के एरिया का वन फोर्थ होगा, one fourth of area of rectangle A B C D. Next, A B C triangle, B C D triangle, A B D triangle और ट्राइंगल ए सी डी, इन सब का एरिया भी आपस में बराबर होता है और इन सभी का एरिया Rectangle के एरिया का हाफ होगा। नेक्स्ट प्रॉपर्टी है, एक Rectangle है ए बी सी डी, इसमें हमने कोई एक पॉइंट लिया है पी और इस पी को सभी वर्टेक्स से हमने ज्वाइन कर दिया है, ए बी सी डी सभी वर्टेक्स से हमने ज्वाइन कर दिया है। तो चार अलग अलग लाइन सेगमेंट बनेंगे, P A, P B, P C, P D. तो इनमें आपस में ये रिलेशन होता है कि जो आमने सामने के लाइन सेगमेंट होंगे जैसे पी ए और पी सी, पी बी और पी बी के सामने है पी डी, तो इनके स्क्वायर का सम इक्वल होगा, यानी P A square plus P C square, P A square plus P C square is equal to P B square plus P D square. Next property है ए बी सी डी एक Rectangle है और ए बी बेस पर ही एक ट्राइंगल बना हुआ है और जिसकी हाइट ट्राइंगल के हाइट के सेम है। ए बी ई एक ट्राइंगल है तो इसका बेस की लेंथ Rectangle के बेस की लेंथ के बराबर है और जो इसकी हाइट है वो इसकी ब्रेथ के इक्वल है। तो area of triangle A B E, A B E का एरिया हो जाएगा half into base into height, half into base L और हाइट हो जाएगी इसकी ये breadth B, half into L into B. Rectangle का एरिया हो जाएगा लेंथ इंटू ब्रेथ। तो हमें याद रखना है कि अगर एक Rectangle और एक ट्राइंगल दोनों की ऊंचाई और दोनों का आधार बराबर है तो उनके क्षेत्रफल का अनुपात एक अनुपात दो होता है। तो इस केस में ट्राइंगल ए बी ई का rectangle A B C, A B C D के एरिया से रेशियो हो जाएगा वन रेशियो टू। अब हम करेंगे आज का question. E A D F is a rectangle and triangle A B C and A B C is a triangle. E A D F एक Rectangle है, ए बी सी इसमें एक ट्राइंगल बना हुआ है और वो इस तरह से कि बी बिंदु ई एफ साइड पर है, सी बिंदु एफ डी साइड पर है। इसमें आगे दे रखा है कि ई ए की वैल्यू 22 सेंटीमीटर है, ई बी की वैल्यू 6 सेंटीमीटर है, बी एफ की वैल्यू 2 सेंटीमीटर है, एफ सी की वैल्यू 16 सेंटीमीटर है। तो हमें find the length of line, तो लाइन की लेंथ फाइंड करनी है जो ए बी और सी बी के मध्य बिंदुओं को मिलाने पर बनेगी। ऑप्शंस दे रखे हैं 4 सेंटीमीटर, 5 सेंटीमीटर, 3.5 सेंटीमीटर और डी ऑप्शन है 4√2 सेंटीमीटर। अब Rectangle की हमें प्रॉपर्टी पता है कि आमने सामने की साइड्स इक्वल होती हैं। अगर ई ए की वैल्यू 22 सेंटीमीटर है तो एफ डी की वैल्यू भी 22 सेंटीमीटर होगी। इसकी एफ सी की लेंथ 16 सेंटीमीटर है तो सी डी की लेंथ हो जाएगी 6 सेंटीमीटर। तो अब दोनों की लेंथ बराबर हो गई 22 सेंटीमीटर। अब ए सी डी ट्राइंगल में ई एफ की लेंथ 8 सेंटीमीटर है तो ई सी डी ट्राइंगल में ए डी की लेंथ भी 8 सेंटीमीटर होगी। क्यों? क्योंकि आमने सामने की भुजाएँ बराबर होती हैं तो ई एफ की जितनी लेंथ होगी उतनी ही ए डी की लेंथ होगी। ये 8 सेंटीमीटर है तो ये भी 8 सेंटीमीटर। अब ए सी डी ट्राइंगल में In triangle A C D, A C D triangle में हम पाइथागोरस लगा सकते हैं क्योंकि ये एंगल 90 डिग्री का है और राइट एंगल ट्राइंगल में हम पाइथागोरस लगा सकते हैं। तो C D square plus A D square is equal to A C square. तो यहाँ से ये 6 है, ये 8 है, तो ए सी की वैल्यू आ जाएगी square root of C D square plus A D square. C D का सी डी की वैल्यू है 6, तो 6 का स्क्वायर प्लस 8 का स्क्वायर, तो 6 का स्क्वायर 36, 8 का स्क्वायर 64, ये आ जाएगा स्क्वायर रूट 100, यानी ये आ जाएगा 10 सेंटीमीटर। तो यहाँ से हमने ये वैल्यू कैलकुलेट कर ली है ए सी की। ए सी की वैल्यू आई है 10 सेंटीमीटर। अब लेकिन हमें वैल्यू फाइंड करनी थी इसकी, जी एच की। जी ए बी का मिड पॉइंट है, एच बी सी का मिड पॉइंट है, तो जी एच लाइन सेगमेंट की लेंथ हमें फाइंड करनी है। ए बी सी ट्राइंगल में जी ए बी का मिड पॉइंट है, एच बी सी का मिड पॉइंट है, और थेल्स थ्योरम हमें यह बताती है कि एक ट्राइंगल में किन्हीं भी दो साइड के मिड पॉइंट्स को अगर हम ज्वाइन करें तो वो साइड तीसरी साइड के पैरेलल भी होगी और उसकी हाफ होगी, यानी जो जी एच है वो ए सी के हाफ होगी और इसके पैरेलल भी होगी। और जी एच की लेंथ ही हमें कैलकुलेट करनी है। ए सी की लेंथ है 10 सेंटीमीटर, तो जी एच की लेंथ हो जाएगी 10 का हाफ यानी 5 सेंटीमीटर। बाय थेल्स थ्योरम। तो थेल्स थ्योरम का यूज करके जी एच की वैल्यू आई है 5 सेंटीमीटर। तो हमारा आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन। तो हमारा आंसर है बी ऑप्शन 5 सेंटीमीटर। जी और एच इसमें मिड पॉइंट थे और ये थेल्स थ्योरम से और जी एच मिड पॉइंट थे, तो ये जो थ्योरम हमने अप्लाई करी है इसे हम मिड पॉइंट थ्योरम भी बोलते हैं और ये थेल्स थ्योरम का ही एक पार्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ए बी सी डी एक आयत है, A B ratio B C three ratio two है तथा पी भुजा ए बी का मध्य बिंदु है, तो sine of angle C P B ये वैल्यू हमें कैलकुलेट करनी है। चार ऑप्शन हमें दे रखे हैं, three upon five, two upon five, three upon four और फोर अपॉन फाइव। क्वेश्चन में हमें दे रखा है कि A B ratio B C three ratio two है, यानी ए बी और जो बी सी लेंथ का ब्रेथ से जो रेशियो है वो थ्री रेशियो टू है। तो हम ऐसा मान सकते हैं क्योंकि हमें आगे हाफ भी करना है, तो हम सी डी को 3 यूनिट ना मानकर हम मान लेंगे 6 यूनिट्स, और क्योंकि सी डी का डी ए से रेशियो थ्री रेशियो टू है, तो अगर हम इसे सिक्स यूनिट्स मा-, सिक्स यूनिट्स मानेंगे तो ये डी ए की वैल्यू और बी सी की वैल्यू हो जाएगी 4 यूनिट्स। अब पी ए बी का मिड पॉइंट है तो पी बी की वैल्यू हो जाएगी 3 यूनिट्स।
और बी सी की वैल्यू ए डी के इक्वल होगी यानी फोर यूनिट्स। अब पीबीसी ट्राइंगल में, पीबीसी ट्राइंगल में पाइथागोरस थ्योरम हम अप्लाई कर सकते हैं और पाइथागोरन ट्रिपलेट्स भी हमें पता है। तो पीसी की वैल्यू, क्यों, क्योंकि पाइथागोरन ट्रिपलेट्स होते हैं थ्री फोर फाइव, पाइथागोरन ट्रिपलेट्स होते हैं थ्री फोर फाइव, तो ये थ्री है ये फोर है, तो पीसी की वैल्यू हो जाएगी फाइव यूनिट्स। पीसी की वैल्यू हमने कैलकुलेट करी है फाइव यूनिट्स, लेकिन हमें वैल्यू निकालनी है sine angle C P B, sine of angle C P B, यानी इस वाले एंगल का हमें साइन निकालना है। और हमें पता है साइन थीटा की वैल्यू होती है परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस, तो एंगल के सामने वाली साइड परपेंडिकुलर होती है और ये है बी सी अपॉन हाइपोटेनियस और हाइपोटेनियस है सी पी। बी सी की वैल्यू है फोर, सी पी की वैल्यू है फाइव, तो हमारा आंसर हो जाएगा फोर अपॉन फाइव। ऑप्शन के हिसाब से हमारा आंसर होगा डी ऑप्शन। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है, A B C D is a rectangle, angle B O C is equal to forty four degree. A B C D एक Rectangle है, एंगल बी ओ सी की वैल्यू दे रखी है forty four degree, O A D angle की वैल्यू हमें फाइंड करनी है, यानी ये वाला एंगल हमें फाइंड करना है। एंगल ओ इधर फोर्टी फोर डिग्री है तो ये वाला एंगल भी फोर्टी फोर डिग्री होगा, क्योंकि ये दोनों दो लाइन के इंटरसेक्शन से बने हैं और आमने सामने के एंगल होते हैं वर्टिकली अपोजिट एंगल, और वर्टिकली अपोजिट एंगल इक्वल होते हैं। तो angle A O D, angle A O D की वैल्यू भी 44 डिग्री होगी। अब ओ ए डी ट्राइंगल में, ओ ए डी ट्राइंगल में ये लेंथ इसके इक्वल होगी, और ये मैंने स्टार्टिंग में प्रॉपर्टी में भी बताया था, क्योंकि ये दोनों लेंथ आपस में बराबर हैं तो इनके आमने सामने के एंगल भी बराबर होंगे। यानी अगर ये x है तो इसकी वैल्यू भी x होगी, और एक ट्राइंगल के तीनों एंगल का सम होता है 180 डिग्री, तो x plus x plus forty four, इन तीनों का सम हो जाएगा 180 degree. X plus x plus forty four is equal to one eighty degree. यहाँ से हम चाहे तो ऑप्शंस को भी सेटिस्फाई करा सकते हैं, नहीं तो आगे से हम सोल्व कर सकते हैं। अगर ऑप्शंस को सेटिस्फाई कराएंगे तो डी ऑप्शन इस एक्स की वैल्यू को सेटिस्फाई कर जाएगा, तो एक्स की वैल्यू आ जाएगी 68 डिग्री। तो ये हो जाएगा हमारा आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following quadrilaterals has equal diagonals, यानी इन चार ऑप्शंस में से कौन सा क्वाड्रिलेटरल ऐसा है जिसमें डायगोनल्स बराबर होते हैं। तो ये हमने अभी पढ़ा ही है कि Rectangle में दोनों डायगोनल्स की लंबाई यानी विकर्ण की लंबाई बराबर होती है। समचतुर्भुज में भी बराबर नहीं होते हैं, पैरेललोग्राम में भी नहीं होते हैं और ट्रेपेजियम में भी बराबर नहीं होते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है ये। ए बी सी डी एक Rectangle है, पी सी की वैल्यू 9 सेंटीमीटर, बी पी की वैल्यू 15 सेंटीमीटर, ए बी की वैल्यू दे रखी है 14 सेंटीमीटर। और ये बताना है कि जो चार ऑप्शंस हैं, ये अल्फा बीटा गामा, ये ए बी पी ट्राइंगल के ये एंगल्स हैं, तो ये बताना है कि इनमें आपस में क्या रिलेशन होगा। और इन चारों ऑप्शंस में एंगल्स को डिसेंडिंग ऑर्डर में लिखा हुआ है, यानी घटते क्रम में लिखा हुआ है, तो हमें बताना है कि इसमें कौन सा ऑर्डर सही होगा। इस क्वेश्चन को करने से पहले हमें एक बात समझनी होगी कि एक ट्राइंगल में सबसे अगर भुजा की लंबाई अधिक है तो उसके सामने का कोण भी अधिक होगा, यानी बड़ी भुजा के सामने का कोण अधिक होगा, छोटी भुजा के सामने का कोण सबसे छोटा होगा। तो बस हम ट्राइंगल की तीनों साइड की लेंथ कैलकुलेट कर लेंगे और उसी के ऑर्डर में फिर हम एंगल्स की वैल्यू कैलकुलेट करेंगे। ए बी सी डी ये एक Rectangle है, ये 14 सेंटीमीटर है और पी सी की वैल्यू 9 सेंटीमीटर है, तो डी पी की वैल्यू हो जाएगी 5 सेंटीमीटर। क्यों? क्योंकि आमने सामने की भुजाओं की लंबाई बराबर होती है। तो ये 9 सेंटीमीटर, तो ये डी पी की वैल्यू हो जाएगी 5 सेंटीमीटर। अब ए डी पी ट्राइंगल में, सॉरी बी सी पी ट्राइंगल में, बी सी पी ट्राइंगल में पी सी की वैल्यू 9 सेंटीमीटर है, पी बी की वैल्यू 15 है, तो सी बी की वैल्यू इसमें हम लगा सकते हैं पाइथागोरस थ्योरम, क्योंकि ये एंगल 90 डिग्री का है, तो ये हो जाएगा B P square is equal to B C square plus C P square. B P की वैल्यू दे रखी है 15, तो ये हो जाएगा 15 का square is equal to B C की वैल्यू हमें कैलकुलेट करनी है प्लस सी पी की वैल्यू दे रखी है 9 सेंटीमीटर, यानी 9 का स्क्वायर। तो यहाँ से बी सी स्क्वायर की वैल्यू आ जाएगी 15 का स्क्वायर 225 माइनस 9 का स्क्वायर इक्यासी। 225 में से हम इक्यासी घटाएंगे तो ये आ जाएगा 144। तो यहाँ से बी सी की वैल्यू आ जाएगी 12 सेंटीमीटर। तो यहाँ से हमें बी सी की वैल्यू मिली है 12 सेंटीमीटर। हम चाहते तो ये वैल्यू हम पाइथागोरन ट्रिपलेट से भी कैलकुलेट कर सकते थे। ये 9 है, ये 15 है, 9 और 15 का रेशियो था 3 रेशियो 5, ये 3 है, ये 5 है, तो बीसी की वैल्यू हो जाएगी 4 के रेशियो में, यानी 4 तिया 12। तो ज-, तो डायरेक्ट हम पाइथागोरन ट्रिपलेट से भी कैलकुलेट कर सकते हैं, नहीं तो पाइथागोरस थ्योरम तो है ही हमारे पास कैलकुलेट करने के लिए। अब बीसी की वैल्यू आई है 12 सेंटीमीटर, तो इसके सामने की साइड एडी की लेंथ भी हो जाएगी 12 सेंटीमीटर। अब ए डी पी ट्राइंगल में डी पी की वैल्यू है 5 सेंटीमीटर, डी ए की वैल्यू है 12 सेंटीमीटर। तो यहाँ से हम ए पी की वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हैं, क्योंकि ये एंगल तो 90 डिग्री है, तो यहाँ से ए पी की वैल्यू होगी square root of A D square plus D P square. तो ए डी की वैल्यू है 12, 12 का स्क्वायर हो जाएगा 144 प्लस डी पी की वैल्यू है 5, तो 5 का स्क्वायर हो जाएगा 25। तो ए पी की वैल्यू हो जाएगी स्क्वायर रूट ऑफ 169 यानी 13 सेंटीमीटर। तो ए पी की वैल्यू हो जाएगी 13 सेंटीमीटर। और पाइथागोरन ट्रिपलेट्स भी होते हैं 5, 12, 13, तो डायरेक्ट भी हम ए पी की वैल्यू कैलकुलेट कर सकते थे 13 सेंटीमीटर। अब ए बी पी ट्राइंगल में एक साइड है 13 सेंटीमीटर, एक साइड है 14 सेंटीमीटर, एक साइड है 15 सेंटीमीटर। सबसे बड़ी भुजा है बी पी 15 सेंटीमीटर, तो इसके सामने का एंगल अल्फा है, तो एंगल अल्फा सबसे बड़ा होगा। उसके बाद सेकंड नंबर पर जो साइड है वो 14 सेंटीमीटर है, उसके सामने का एंगल है बीटा, यानी सबसे बड़ा एंगल अल्फा, उससे छोटा एंगल बीटा, और सबसे छोटी साइड है 13 सेंटीमीटर, उसके सामने का एंगल है गामा, तो गामा एंगल हो जाएगा सबसे छोटा। तो इस हिसाब से हमारा आंसर होगा ऑप्शन ए। अल्फा सबसे बड़ा है, बीटा उससे छोटा है और गामा सबसे छोटा एंगल है, तो हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है A B C D is a rectangle, the area of isosceles right triangle. Isosceles मतलब दो भुजाएं बराबर है, राइट का मतलब उनके बीच का एंगल 90 डिग्री है। Right triangle B C E is 14 centimetre square and D E is equal to 3 into E C. What is the area of A B C D? तो Rectangle ए बी सी डी का एरिया कितना होगा? चार ऑप्शंस दे रखे हैं, छप्पन सेंटीमीटर स्क्वायर, चौरासी सेंटीमीटर स्क्वायर, ग्यारह एक सौ बारह सेंटीमीटर स्क्वायर और three, three root twenty eight centimetre square. A B C D ये Rectangle है, ई सी बी सी के बराबर है, तो ई सी बी ये एक आइसोस्केलस राइट ट्रायंगल हो जाएगा। आइसोस्केलस इसलिए कि ई सी बी सी के बराबर है और ये एंगल है 90 डिग्री के इक्वल। तो ये क्वेश्चन आप लोगों को करना है और कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताएंगे कमेंट करके। अब कल की वीडियो का आंसर, कल हमने डिस्कस करा था कॉन्सेप्ट नंबर 10, तो कल का आंसर है D option 24 centimetre square. Thank you so much for watching.